आप देख रहे हैं दीडी पुर्फुमन हिंदुस्तानी तहजी वसकाफत का तर्जुमार पिछली किस्त में आपने देखा कि शाह जहां ने फन्न तामीर को ज्यादा फरोग दिया हाला कि उसके दौर में भी मसविरी आला दर्जे की थी और खास दोर से तस्वीरों के हाशियों पर तवज्जो दी जाती थी शाह जहां ने मसविरों की तकरूरी घटा दी लहाज़ा कई मसविर शाही दर्बार छोड़ कर रऊसा और वुजरा के साथ वाबस्ता हो गए शाह जहां को उसके तीसरे बेटे औरंगजेब ने माजूल कर दिया ये वाकिया अकबर की ताजपोशी के कमोबेश सौ साल बाद पेश आया इस सौ साल यानी सौलवी सदी के वुस्त से सत्रवी सदी के वुस्त तक मुगलिया तर्ज मसफिरी एक जिन्दा फन की शकल में मौजूद रही इसके बाद की कहानी में जवाल शुरू होता है इस जवाल की वज़ा औरंगजेब की सक्तगीर पॉलिसियों को बताया जाता है और उसकी कटर मजभी शक्सियत को मुसविरों की मौत की वज़ा तसवर किया जाता है ये कहना ज्यादा मुनासिब होगा कि उसकी इस सियासी सूजबूच की गलती ने उसकी सल्तनत को बरबादी के दर पर लाखड़ा कर दिया और ये जवाल तमाम समाजी, इल्मी और सियासी मैदानों में आया जिसे उसके अज़दाद ने बहुत इहतियाद से पाइन किया था इन मैदानों में मुगलिया तरज मसविरी भी थी जो इस सल्तनत के साथ साथ ही खत्म हो गई ये सही है कि बाद में औरंग्जेब के बेटे और पोते उस तरह के बादशाह नहीं थे जिस तरह के बादशाह अकबर जहांगीर इंशा जहां और औरंग्जेब रहे या शुरू में भी बाबर हुमाईयू जैसे रूलर्स रहे लेकिन ये भी कहना है कि एक दमी लाख़र और बिल्कुल ख़दम थे ऐसा नहीं ऐसा भी नहीं था क्योंकि उसका एक उसकी वज़ा थी वज़ा यह थी के डेड़ सो साल में मुगलों का जो अचीवमेंट था और जो कांसॉलीडेशन था और मुगल हाउस होल्ड के तहीं के प्रती जो लायल्टी और इसका जो लेजि को कि अगर वैसा होता तो 1707 से 1857 तो साल की फिर भी हिस्ट्री है मुगल हिस्ट्री है दिल्ली में और दिल्ली के इतराफ में 1803 में मुगल दिल्ली पे आते हैं उससे पहले तक मुगल लेजिटिमेसी कांटनियूस हाना के कोशन किये गये हैं मीड 18 संचुरी में उगला मुस है अब का कि अब शायद ये जरूरी नहीं है कि मुगल प्रिंस ही मुगल एम्पेरर बने और हिंदुसान का बादशा बने कोई भी केपबल आदमी जैसे सेयद ब्रदर्स ये सब ये बादशा हो सकते हैं और दे बेटर बेटर एम्पेरर लेकिन मुगल हाउस होल्ड की जो इसी है और उसका जो औरा है वो 18 संचुली तक रहता है ये दौर फन में शाहजहां के दौरे हुकूमत की तायुश पसंदी के इजहार से शुरू होता है ये भी मुम्किन है कि इस एहद में ये जवाल रुख गया हो और अगले दौर की तरफ किसी ऐसे हुक्मरा के लिए आगे बढ़ गया हो जो इस फनून पर तवज्जो दे सके लेकिन बतकिस्मती से इसका उल्टा हुआ ये फन इसके जानशी और रंगजेब के जरिये जो इसलामी गवानीन का सक्थ पाबन था और भी मातूब हो गया और रंगजेब की मास सक्थगीर मुसल्मान थी शायद इसलिए वो पूरी सक्थी से इस पर अमल करता रहा दूसरों के अकाइद इसके नस्दीक कम लायके एतना थे वो इसलामी कानून पर पूरी सक्थी से कार बंद था और रंगजेब ने बहुत सी तस्वीरों को बरबाद किया क्योंके उसके मताबक इसलामी कानून इसकी इजाज़त नहीं देता और ऐसा माना जाता है कि उसने अपने हाथों से बहुत सी तस्वीरों को जाया किया उसने एक शुबा बनाया जो मसविरी और मौसीकी को रोक सके यह पुलिटिकल था कि और अरंगजेब ने उस वकत पॉलिटिक्स ही खेली और इस वज़े से कुछ फरमान उसने निकाले कि यह नहों वो नहों पर अगर आप उनका जो प्रोडाक्शन देखिए तो मेरे खिया से कम हो गया होगा पर जो उसकी बारीकिया थी जो उसकी खुफसूरती थी उसमें कोई दखल नहीं था वो उसी की तरह से हमें आपको हम एग्जामपल्स भी दिखाएंगे आपको करेंगे तो आपको फिर पता चलेगा कि औरंगजेब जो है कभी कभी हमें भी औरंगजेब को देखना पड़ेगा दूसरी निगाह से इसलिए देखना पड़ेगा क्यों कि हमें फिर वो गरीब देखें उस वकत के तो एक फिर से गौर करने वारी सक्षित है यह शाजहां जो था है उसको ऐरली स्टेज में उसकी वाइफ चली गई थी तो उसको एक बड़ा सेट बैक सा लग गया था मगर उसके टाइम में पिक्चर्स को मिनियेचर्स को जो पैटर ने दिया वो दारश अगर दारशुको गदी पे बैठते तो वो दूसरा अकबर होता मगर सवाल वही अकबर का है क्योंकि वो अपने पेरेंट्स के पास रहा उनकी छत्रचाय में रहा उनकी देखभाल किया उसके पास उतना डिप्लोमेटिक माइंड नहीं था जितना औरंगजेब के पास था जो थर्ड ब्रदर था औरंगजेब औरंगजेब को हमेशा कोड से दूर रखने के लिए उसको कभी दकन का सूबा दे दिया तो कभी गुजात का सूबा दे दिया तो कभी बंगॉल का सूबा दे दिया तो उनके जो होते हैं वो रिजिनल टरिटरी के एक्सपिरियंस वो औ Genk정이 और की उसको idea नहीं था उसको ज़ादा idea नहीं था और वो war नहीं कर पाए और avoir随क को क्यूंकि जगे जगे वह सब उसने अपने सारी हर सुबह में जहां कुछ हुआ उसकी पकड़ती उसको तो उसने पुरी आर्मी को अपने साथ कर लिया और जो lubral attitude तो उनको लगता था कि थोड़ा सा रिस्टिक्ट होना चाहिए हमें इसलाम को स्प्रेड करना चाहिए तो उनका एटिटूड जो था औरंगजेब की तरफ था मजमुई तोर पर ये बात कही जा सकती है कि औरंगजेब ने फनकारों की थोड़ी भी गदर नहीं की वो इस जरियाए इजहार को अपने एहदे हुकमरानी में किसी भी शकल में पेश किये जाने का रवादार न था इस बात कभी सुबूत है कि उसके दोरे हुकूमत में अदना दर्जे की तखलीकात सामने आई है जबकि उसके पहले के दोरे हुकूमत में काफी बहतरीन तखलीकात पेश हुई थी बादशाह के हुकम पर बहुत सी तस्वीरें हटा दी गई जिनमें खुद औरंगजेब की अपनी तस्वीर भी थी औरंगजेब का इमेज है यह 19 संचुरी से इस तरह से बनाया गया है कि वो बिलकुल मझहभी था हमेशा से वो एंटी राजपूत था सो एंटी मतलब एंटी हिंदू भी था और वो म्यूजिक और उसके खिलाफ था पेंटिंग के खिलाफ था यह सब यह पूरा दूस पूर और उसका जो आप देखी हैं क्लोजली देखेंगी तो आप अंदाजा होगा कि औरंगजेब उससरे का जो फैनेटिक रूलर का इमेज है वैसा नहीं था एक हिस्टॉरियन है म्यूजिक हिस्टॉरियन है कैथिन ब्राउन उन्हें बहुत अच्छा काम किया है और उसमें दि अच्छाना है कि अकबर बहुत लिबरल था टॉलरेंट था और उसने बढ़ा उसने एक बड़ा बनाया और उरंगजेब बहुत पैने था कट्र मुसल्मान था उसने जो मोगल उम्पार बनाया था अकबर ने उसको दूबा दिया इसलिए और उसको इस दिखाने की जरूव लेकिन शुरू के पचीस साल, पचास साल के दूर में शुरू के पचीस साल में औरंग्जेब ने एक भी काम ऐसा नहीं किया जिससे लगे कि औरंग्जेब कोई कटर मुसल्मान रहा होगा और उसने कुछ म्यूजिक के फिल्ड में या आर्ट फॉर्म्स में या फिर जनरली मधब के नाम पे कुछ ऐसा काम किया होगा जो बिल्कुल उसकी इमेज को कटर मुसल्मान की तरह बना रहता है औरंग्जेब शिकार, सफर, मुताले, हकूमत और अपनी फॉच को तर्टीब देने में लगा रहता जबकि जहांगीर और शाह जहां अपना वक्त उनकी मिनियेचर की तखलीकात में देते थे इन सभी तस्वीरों में वो एक बज़र्ग की शकल में जाहिर होता है नुट थे वो सब माइगरेट कर गاي तस्वीर खानाबंद हो गया तस्वीर नहीं बनी इसे थे सकता है मैं कहा नहीं सकती पर कभी कभी हो सकता है कि बादशा को खुश करने के लिए किसी आर्टिस ने बादशा की पिक्चर बना दी में जादा मिलती है जादा तर वह डखन के पीछे पागल हो गया कि मुझे पूरा दकन जीतना है तो गौलकुंडा जब उसके डिक्टा जी कि आपने गौलकुंडा जीत लिया है तो उस वक्त तक वो काफी बुड़ा हो चुका था काफी ओल्डेज हो गई थी और एक्च्वल में अगर वह दकन के पीछे नहीं होता तो और भी जादा कर सकता था मगर वह दकन के पीछे पागल होने से ही इसलिए वाद में जीनोबाद उसको हथियार डालना पड़ा औरंगजेव अक्सर अपने बेटे की तस्वीरों को देखता ताकि उसे उसकी सहत की इत्तिला मिलती रहे औरंगजेव के अंदर भी बहुत सी इंसानी कमजोरियां थी वो इस बात का खाहिश मंद भी था कि उसे भी तस्वीरों में नुमाया मुकाम मिले खास दोर से दुश्वार तरी नौकात में जो उसने दकन में गुजारे थे ऐसी बहुत सी तस्वीरे बनाई गई थी जिसमें उसने मुहासरे किये थे सुफिस्टिकेटिड जो काम आप कुछ आ जहां के जमाने में नजर आता है जिसमें प्यूरिटी ओफ कलर, प्यूरिटी ओफ फॉर्म ये सब जो आपको नजर आता है और जो दर्बार के बहुत सीने वो थोड़े कम हो जाते हैं मैं इतना कहूंगे वो कम एक्जामपल हमें मिलते हैं और ये भी बजाहिर है क्योंकि वो पुलिटिकली बहुत इन्वाल्ड रहे और अरंग्जेब जबकि शाह जहां के पास एक बहुती बड़ा पीरियट था जिसमें कि वो अपना सब खुद बजाती तोर से देखते थे करते थे और दिल्चस्पी थी पहली बात तो ये मगर ये कहना है कि डिकलाइन अद्दम से दिखाई देता है मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ थोड़ा वक्त लगता है उसको डिकलाइन होने में 1707 में औरंगजेब की वफात के साथ मुगलिया तर्जे मुसवरी बंद होने लगी इसके बाद कई बात्शा आये लेकिन कोई भी मुस्तहकम हुकूमत पायम न कर सका और दरबार तीन जानशीनों के कतल की खुफियागाह बन गई इस खांदान की ये दास्तान अठारवी सदी के निस्व अवल की है इन गेर मुस्तहकम हालात में लोग तहफुस के साथ अपना कारोबार नहीं कर सकते थे जिससे ये फुनून जिन में मुसवरी भी शामिल है रुक से गये दीरे दीरे मुगल दरबार अपनी शान और शौकत खुने लगा और दूसरे दरबार मुल्क में फैलने लगे फनकार इस जवाल पजीर राजधानी से कूच करने लगे और दूसरे फलने फूलने वाले मराकिस के जानिब रुख करने लगे ऐसा हुआ कि जहांगीर के समय तक तो काफी पनाह मिली पेंटिंग को स्पेशली पर जहांगीर के बाद में जो भी पोलिटिकल इंटर्वेंशन्स हुए जो भी सिनेरियो रहा जो भी परिदृष्य सामने आता है उससे धीरे धीरे पेट्रोनेज में दिली के जो कोर्ट में कमी आने लगी और आर्टिस जो थे एक क्रियेटिव कमिनेटी होती है उनको सारे समय कुछ चहिए कि करते रहें तो उनको धीरे धीरे वो जो थे उनमें से कुछ राजस्थान की ओर चले गए कुछ जो थे वो काफी सारे नौर्थ के नौर्दन हिल्स में उत्तर भारत के छोटी छोटी रियास्तें जो थी हिमाचल जो आज के समय में जिसे हम हिमाचल प्रदेश के नाम से जमू कश्मीर या फिर गढ़वाल का जो उत्तरी गढ़वाल का रीजन है तो वहां पर चोटी चोटी रियासते थी, उन रियासतों में चले गए और जहांपर आलरडी वहां के जो लोकल आर्टिस्ट थे, जो लोकल कलाकार थे, वो काम कर रहे थे, इनके साथ मिलके उन्होंने काफी काम किया, और उनको एक अच्छा पिटरनेज मिला, वहाँ पर राजपूत केंग्स या सिख राज्य थे उनको ये करीब 17-18 शिताब्दी में काफी इसमें 17-18 शिताब्दी के दूसरे भाग में और 18-18 शिताब्दी में और इन में से जो में हैं वो चमबा, गुलेर, जम्मू, बसोहली, कुलू, नूरपूर, मनकोड, छोटे-छोटे सेंटर्स जो थे वो प्रभावी बनते गए वहाँ पर आर्ट जो थी वो अच्छी डिवलप हुई और बाद में जिसको की एक हम कहते ही काफी रिफाइंड वे में उभर करके आया वो था गुलेर कांगडा स्टाइल जिसको हम के शैली के नाम से जानते हैं अवद और हैदराबाद की बागई रियासतों का उरूज होने लगा और फनकारों की कई जमात ने इस बदलते हुए माहौल में अपने तर्जिफन में भी तबदीली लाना शुरू कर दिया अठार्वी सदी के अख्तिताम तक मुगल फनकार इधर उधर बिखरने लगे कुछ लोग राज़धानी ही में रहे मुलाजमत में नहीं लेकिन बाजारों में इसमें ज्यादातर मुसल्मान थे बहुत से हिंदू फनकार भी हमदर्दी और सहारे के मोताश थे लेकिन जैसे ही इलाकाई इसर गालिब आने लगा मुगलिया तर्ज मान पढ़ने लगी आज की किस्त में आपने देखा के औरंगजेब के एहदे हकूमत में मुगलिया तर्ज मसवरी का जबाल शुरू हो गया उसने फनकारों की जरा सी भी गदर नहीं की जिसका सबूत उसके दौर की तखलीकों में मिलता है जो बहुत ही अदना दर्जे की है हलांके खुद औरंगजेब की भी कई तस्वीरें हैं लेकिन कहा जाता है कि वो तस्वीरों को खेर इसलामी मानता था लहाजा उसके एहद में कई तस्वीरें तबाह कर दी गई झाली कि उडिए औरे आता है